Hello friends, welcome back again to Speak English with Inspire Academy. Now today is our practice session. अगर आप इसी तरह English grammar और English बोलना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो let's begin. यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक चार्ट लिखा है, उसमें do, does and did ऐसे थ्री कॉलम्स बनाए हैं। तो सबसे पहले जो डू का कॉलम है उसमें मैंने कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं कि एग्जैक्टली आपको डू का यूज़ कब करना है, Does कब करना है और Did कब करना है। So let's begin first example. क्या मैं पत्र लिखता हूँ? Do I write a letter? क्या वे क्रिकेट खेलते हैं? Do they play cricket? क्या मैं आम खाता हूँ? Do I eat a mango? यहाँ पे सब क्वेश्चन है because do, does and did use only for making questions. Next example is, क्या हम गाना गाते हैं? Do we sing a song? क्या आप उसे जानते हो? Do you know him? Do you recognize him? Okay. क्या आप उसे रुकने के लिए कहते हो? Do you tell him to stop? Next is, क्या मैं पढ़ने के लिए किताब देता हूँ? Do I give book to read? अगला column which is belongs to does. So your first example is, क्या वह पत्र लिखता है? अभी दोनों कॉलम से आप कॉलम में आप डिफरेंस देख सकते हैं कि डू में अलग टाइप के सब्जेक्ट है और Does में अलग है। मतलब जहाँ पे आपको Does यूज़ करना है वहाँ पे जो सब्जेक्ट होगा वो सिंगुलर होगा। सो, क्या वह पत्र लिखता है? Here is a one person. Okay, so that's why we used here does. Does he write a letter? क्या सचिन क्रिकेट खेलता है? Does Sachin play cricket? Next is, क्या वह आम खाता है? Does he eat a mango? क्या वह उसे जानता है? Does he know him? क्या वह गाना गाता है? Does he sing a song? क्या वह आपको रुकने के लिए कहता है? Does he tell you to stop?
Last is क्या वह मुझे पढ़ने के लिए किताब देता है? Does he give me book for reading? अभी did का देख लेते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि do और does यहाँ ये जो है हम सिंपल प्रेजेंट का क्वेश्चन बनाने के लिए यूज़ करते हैं। अभी पास्ट के सेंटेंस होंगे did के लिए। फर्स्ट is क्या उसने आम खाया? Did he eat a mango? क्या उसने गाना गाया? Did she sing a song? क्या आपने उसे पहचाना? Did you know him? क्या उसने आपको रुकने के लिए कहा? Did he tell you to stop? क्या उसने मुझे पढ़ने के लिए किताब दी? Did he give me a book for reading? क्या मोनिका यहाँ आई? Did Monica come here? Last but not least, क्या उन्होंने अखबार पढ़ा? Did did they read newspaper? अभी आप देख सकते हैं कि ये जो सारे के सारे सेंटेंस है which is belongs to our daily English. So if you want to speak very properly you can practicing. Thank you so much.